Hello students, Jharkhand DJ school में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में पर्यावरण अध्ययन कक्षा चार के पाठ ग्यारह पौधों की दुनिया का दूसरा भाग पढ़ेंगे। पिछले वीडियो में हमने पौधों के जड़ों के बारे में जाना था। आज इस वीडियो में हम पौधों के फूलों के बारे में सबसे आकर्षित भाग के बारे में जानेंगे। तो शुरू करते हैं हम एक वर्ग पहेली से।
बच्चों, पृष्ठ संख्या बासठ में एक वर्ग पहेली दी हुई है। इस वर्ग पहेली से आपको कम से कम दस फूलों के नाम ढूंढना है। आइए ढूंढते हैं।
तो बच्चों, आप तैयार हैं इस वर्ग पहेली को करने के लिए? इस वर्ग पहेली से हम अपने आसपास के कुछ फूलों के नाम ढूंढेंगे, ठीक है? पहला आपके लिए किया हुआ है, ये है गुलदौदी, है ना? उसके बाद देखिए इसी लाइन में देखिए तो ये है, मुझे मिल गया बेली। बेली का फूल देखा है आपने, सफेद रंग का? हाँ, अच्छा, अब कहाँ है? अब ये देखिए, ये मुझे मिल गया उड़हुल। वाह, और ढूंढिए, यहाँ देखिए क म ल, कमल। और और ढूंढिए, यहाँ देखिए गुलाब, गुलाब। और यहाँ देखिए च आधा म और प में आ की मात्रा, चंपा। ओ, यहाँ देखिए ये है जूही, उसी के ऊपर आप देख सकते हैं गेंदा। डालिया का नाम सुना है? देखिए यहाँ से हमारा बनेगा ड ह ल में छोटी की मात्रा और या, डहलिया। एक और फूल का नाम मुझे मिला है, ये है च म में एक की मात्रा और ल में बड़ी चमेली। तो बच्चों, मैंने तो ये दस नाम ढूंढ लिए। आप भी इसी तरह और अगर बनते हैं तो आप ढूंढिए इस वर्ग पहेली से और अपने कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए।
तो अभी हमने दस फूलों के नाम ढूंढ लिए। बच्चों, हमारे आसपास बहुत सारे फूल हैं, तो मैं आपको एक परियोजना कार्य दे रही हूँ। आपको पेड़ पौधों से गिरे हुए फूलों को लेना है, कम से कम दो फूल। फिर उस फूल का ध्यान से अवलोकन करना है कि फूलों का रंग कैसा है, फूलों का आकार कैसा है, फूल में खुशबू है या नहीं, पंखुड़ियों की संख्या कितनी है आदि। इस तरह से आप फूलों से परिचित हो पाएंगे। तो अब हम चाहते हैं कि आप फूलों को पास से देखें। इसके लिए जया मैम आपको कुछ फूलों से परिचय करा रही हैं।
Welcome again. तो बच्चों, अब हम क्या करेंगे? कुछ फूलों को सामने से देखेंगे और उनके नाम से उसको पहचानने की कोशिश करेंगे। तो शुरू करें। सबसे पहले आपके सामने ये फूल है, क्या आप बता सकते हैं ये कौन सा फूल है? हम्म ये गुलाब है। चलिए अब मैं आपको दूसरा फूल दिखाती हूँ। इन फूलों को ध्यान से देखिए, क्या आप बता सकते हैं ये कौन सा फूल है? ये है गेंदे का फूल। वेरी गुड। अच्छा, आप इस फूल को भी तो पहचानते होंगे। ये कौन सा फूल है? ये है उड़हुल का फूल। वेरी गुड। अच्छा, अब आप मुझे बताओ ये कौन सा फूल है? क्या बता सकते हैं? ये है गुलदौदी। इन फूलों को कभी देखा है आपने? गुलदस्ते में तो जरूर देखा होगा। ये है ग्लैडी। कौन सा फूल है ये? ग्लैडी। और ये अलग-अलग रंगों में मिलते हैं। ये फूल देखिए, ये फूल इसको कहते हैं क्रिसंथेमम। इसको देखिए, ये गुच्छे में है, है ना, छोटे छोटे सफेद सफेद रंग के आप देख सकते हैं। ये कौन सा फूल है? ये है जिप्सी। कौन सा फूल है ये? ये है जिप्सी। इन फूलों को देखिए, ये आपने कभी गमलों में लगे हुए देखे होंगे। ये है डेजी। तो बच्चों, अभी हमने आपको तरह-तरह के अलग-अलग रंगों के फूलों से परिचित कराया।
आइए अब फूलों के बारे में कुछ और जानें। कुछ फूल पेड़ों पर लगते हैं, जैसे कदम का फूल, पलाश का फूल, गुलमोहर का फूल। कुछ फूल झाड़ियों पर लगते हैं, जैसे गुलाब, उड़हुल। कुछ फूल आप पानी में देखते होंगे, जैसे कमल। कुछ फूल रात में खिलते हैं, जैसे ब्रह्म कमल, नील कमल, रात रानी। ज़्यादातर फूल दिन में खिलते हैं, जैसे पिटूनिया, गुलदाउदी, गेंदा इत्यादि। और कुछ फूलों को आप आंख बंद करके भी खुशबू से पहचान सकते हैं, जैसे रजनीगंधा, चमेली, गुलाब इत्यादि। फूल तोड़ना मना है। क्या आपने कहीं इस तरह की तख्ती लगी देखी है? क्या तख्ती लगी होने के बाद भी कुछ लोग फूल तोड़ लेते हैं? वे ऐसा क्यों करते हैं? क्या उन्हें ऐसा करना चाहिए? अगर सब लोग ऐसा करने लगे तो क्या होगा? इन प्रश्नों का जवाब सोचिए।
चलिए तो मुझे लगता है कि आप सोच रहे होंगे कि इस तरह की तख्ती किसी बाग या बगीचे में देखा है। तख्ती लगी होने के बाद भी कुछ लोग फूल तोड़ लेते हैं। उन्हें ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। सोचिए, अगर सब ऐसा करने लगे तो बगीचा वीरान लगेगा और परिसर की शोभा भी खत्म हो। बच्चों, क्या आपको पता है कि कमल हमारा राष्ट्रीय फूल है और पलाश हमारा राजकीय फूल? चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। क्या आपको पता है कि फूल कुछ लोगों के जीवन यापन का आधार है? पाठ में बताया गया है कि रामू के बाबा फूल बेचते हैं। उनके दुकान का नाम रामू मालाकार है। क्या आपने भी अपने आसपास कहीं फूल बेचते लोगों को देखा है? तो आप जाकर पता कीजिए कि वे कौन-कौन से फूल बेचते होंगे, वे फूल कहाँ से लाते हैं और लोग किन कामों के लिए फूल खरीदते हैं। साथ ही आप ये भी पता कीजिए कि एक गुलाब का फूल का क्या दाम है, एक माला का क्या दाम है या एक गुलदस्ते का क्या दाम है। आइए अब हम झारखंड के एक प्रसिद्ध चित्रकला सोहराय के बारे में जानें निरुपमा मैम से।
जोहार, आज मैं आपको दिखाती हूँ झारखंड की पेंटिंग सोहराई। आपने इसे ज़रूर देखा होगा। अगर आप कभी ओरमांझी के चिड़ियाघर गए हैं तो आपने देखा होगा कि उसके बाहरी दीवारों पर ये पेंटिंग की हुई है। आप अपने शहर की भी किसी दीवारों पर इसको आराम से देख सकते हैं। अगर आप गांव में रहते हैं तो आपने देखा होगा कि दीपावली जैसे पर्व त्योहार के अवसर पर दीवारों पर ये पेंटिंग बनाई जाती है। पहले इन पेंटिंगों को बनाने के लिए प्राकृतिक रंगों का इस्तेमाल किया जाता था, जैसे पत्तों से निकाला गया हरा रंग, हरसिंगार के फूल से निकला काला रंग, पलाश के फूल से निकला लाल रंग। लेकिन अब चूँकि लोगों के पास समय की कमी है और चीज़ें भी बहुत आसानी से रंग भी उपलब्ध हैं, इसीलिए इस तरह के जो बाज़ार के रंग होते हैं इन्हीं का उपयोग किया जाता है। इसके साथ-साथ इसे बनाने के लिए आप कपड़े में रुई, एक स्टिक में रुई लगाकर उसका उपयोग कर सकते हैं, या फिर आप इस तरह के पेंटिंग ब्रश का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि आप किसी और पेंटिंग के लिए करते हैं। इन पेंटिंग्स को बनाना बहुत ही आसान है। चलिए मैं आपको अपने विद्यालय की कुछ पेंटिंग्स दिखाती हूँ जिसे कि बच्चियों ने बनाया है। तो ये देखिए, ये कितनी प्यारी मछलियाँ बनाई हुई हैं। ये सोहराई पेंटिंग में ही बनी है। इसी तरह देखिए एक हिरन का परिवार। तो आप भी अपने स्कूल को या घर को इन पेंटिंग से ज़रूर सजाइए।
इसी प्रकार हमारे पड़ोसी राज्य बिहार का एक जिला मधुबनी है। यहाँ की चित्रकला मधुबनी पेंटिंग कहलाती है और बहुत प्रसिद्ध है। उत्सव के अवसरों पर यहाँ घर की दीवारों और आँगन में पीसे हुए चावल के घोल में रंग मिलाकर फूलों के भी चित्र बनाए जाते हैं। बच्चों, पेड़ पौधे हमारे लिए कितने उपयोगी हैं, तो पौधे की देखभाल करना भी हमारा कर्तव्य है। क्या आपको पता है कि पेड़ काटना अपराध है? इसके लिए सजा का भी प्रावधान है। चलिए पाठ में दिए गए एक कहानी को पढ़ते हैं, पेड़ बचाओ। मंगू के गांव में सभी पेड़ पौधों का बहुत ध्यान रखते थे। गांव के बुजुर्गों का कहना है कि पेड़ पौधे हमारे बिना रह सकते हैं, पर हम पेड़ पौधों के बिना नहीं रह सकते। मंगू एवं उसके दोस्त की भी पेड़ों से दोस्ती है। वे सभी मिलकर पेड़ों की छाया में खेलते हैं। एक दिन मंगू ने देखा कि गांव के कुछ लोग कुल्हाड़ी लेकर पेड़ काटने आ रहे हैं। मंगू और उसके दोस्त पेड़ से जाकर चिपक जाते हैं और किसी को भी पेड़ नहीं काटने देते हैं। वे लोग वापस आ जाते हैं। मंगू का गांव आज भी हरा भरा है। मंगू के दोस्तों ने भी एक एक पेड़ से दोस्ती कर ली है। तो बच्चों, हमें पेड़ पौधों का ध्यान रखना चाहिए। पेड़ पौधे हमारे जीवन का आधार है। पेड़ हमें ऑक्सीजन प्रदान करता है। पेड़ से हम फल फूल प्राप्त करते हैं। तो हमें पेड़ों का देखभाल करना चाहिए। तो इस वीडियो में हमने सीखा हमारे जीवन में फूल बहुत ही उपयोगी है। फूल कुछ लोगों के जीवन का आधार है। झारखंड की सोहराई चित्रकला एवं बिहार की मधुबनी चित्रकला को भी आपने जाना। पौधों की देखभाल करना हमारा कर्तव्य है, यह भी जाना। तो आशा करते हैं कि आप फूलों का अवलोकन कर पाएंगे और फूलों की उपयोगिता को समझ पाएंगे। साथ ही अपने आसपास के पौधों की देखभाल भी कर पाएंगे। तो इस पाठ में इतना ही। धन्यवाद।